हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विभव और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे क्लास ट्वेल्थ physical education के unit number five children and women in sports के केस बेस्ड क्वेश्चंस को। तो इस वीडियो को दोस्तों एंड तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और एक एक करके केस बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, Mahesh physical education teacher at X Y Z school observe that Raju, a student of class six, has outward curve of vertebral column at thoracic region. He suggested some exercises to rectify this problem. इसका मतलब है दोस्तों महेश एक physical education टीचर है एक्स वाई जेड स्कूल में। उनके स्कूल में सिक्स्थ क्लास में एक बच्चा पढ़ता है जिनका नाम है राजू। उसको दोस्तों उसके थोरेसिक रीजन में जो उनका वर्टिब्रल कॉलम है वहाँ पे एक आउटवर्ड कर्व है। इसके बाद ही suggested some exercise to rectify his problem. तो जो महेश थे physical education टीचर उनके, उन्होंने राजू को कुछ एक्सरसाइजेज सजेस्ट करा उन्हें परफॉर्म करने के लिए ताकि उनकी जो प्रॉब्लम है वो रेक्टिफाई हो सके। फर्स्ट क्वेश्चन दोस्तों इसमें पूछा गया what is this deformity known as. तो A scoliosis, B kyphosis, D lordosis, D flat foot. तो ये चीज़ आपको पता है दोस्तों कि थोरेसिक रीजन मतलब जो आपका जो, जो आपका दोस्तों बैक है, बैक पे दोस्तों जो आपका स्पाइनल वाला जो रीजन है उसको हम थोरेसिक रीजन कहते हैं। उसमें जो एक वर्टिब्रल कॉलम है वो आउटवर्ड की तरफ निकला हुआ है, उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, उसे हम काइफोसिस कहते हैं, जैसा कि आप दोस्तों इमेज में भी देख पा रहे होंगे। सेकंड क्वेश्चन दोस्तों इसमें पूछा गया है kyphosis is commonly known as. Kyphosis को हम और किस नाम से जानते हैं? A hollow back, B hunchback, C sideways bending, D lordosis. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा option number B hunchback. Third question इसमें दोस्तों पूछा गया है kyphosis is a deformity related to. Kyphosis एक डिफॉर्मिटी है किस चीज़ के related? A foot, B vertebral column, C shoulder, D legs. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा option number B vertebral column. जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं जो काइफोसिस है वो वर्टिब्रल कॉलम मतलब जो आपका स्पाइन होता है और जो आपका बैकबोन होता है, वर्टिब्रल कॉलम को दोस्तों हम स्पाइन भी कहते हैं और बैकबोन भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, Padma, a student of class twelfth, used to read books in the school library. One day she was studying the history of women participation in Indian sports and felt that more girls and women must be encouraged to actively participate in sports. She believed that impossible things can be achieved through participating in sports. इसका मतलब हुआ दोस्तों एक पद्मा है जो कि क्लास ट्वेल्थ की स्टूडेंट है, वो दोस्तों बुक रीड कर रही थी। किस चीज़ पे था दोस्तों वो बुक? वो बुक था दोस्तों women participation of Indian sports की हिस्ट्री दोस्तों वो रीड कर रही थी। उन्होंने ये फील किया दोस्तों कि जो women है उनका पार्टिसिपेशन अब एक्टिवली, मतलब वो ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रही हैं स्पोर्ट्स में। She believe that impossible things can be achieve through participating in sports. जो इम्पॉसिबल थिंग्स है वो अचीव हो सकते हैं अगर हम स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करें तो। अब इसमें नीचे हमसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, in which year did women first participate in Olympics? A 2000, B 1900, C 2012, D 1947। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 1900। इन mcqs को दोस्तों हमने mcqs वाली सीरीज जो है हमारी उसमें हमने डिस्कस कर रखा है। उसकी प्लेलिस्ट की लिंक मैंने आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी, अगर आपने नहीं देखा तो उसको भी देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, which of the following players is associated with badminton. ये हमें चार प्लेयर्स के नाम दे रखे हैं, इनमें से पूछ रहा है कौन से प्लेयर जो है वो बैडमिंटन से एसोसिएटेड है, मतलब बैडमिंटन को वो खेलते हैं। A Sania Mirza, B Saina Nehwal, C Karnam, D P T Usha. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा option number B Saina Nehwal. ये चीज़ आपको पता ही है दोस्तों कि बैडमिंटन में इंडिया को रिप्रेजेंट करती हैं कौन? सानिया नेहवाल। थर्ड क्वेश्चन दोस्तों हमारा, posture plays a very significant role in our daily activities. Correct posture means the balancing of body in accurate and proper manner. Various types of postural deformities can be identified in individuals. इसका मतलब हुआ दोस्तों जो पोस्चर है वो हमारी डेली एक्टिविटीज़ में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और जो करेक्ट पोस्चर होता है दोस्तों वो हमारी बॉडी को प्रॉपर मैनर में और एक्यूरेट करने में, हमारी बॉडी को बैलेंस करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। हर इंसान में हम उनकी कुछ ना कुछ पोस्चर डिफॉर्मिटीज़ को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। उसके बाद नीचे हमसे क्वेश्चन पूछे गए हैं और आपको एक डायग्राम भी दे रखा है। फर्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा, from the above given picture the deformities seen on the left most is caused due to the deficiency of. तो उसमें दोस्तों सबसे ऊपर आपको एक डायग्राम दिया हुआ है जिसमें कह रहा है लेफ्ट मोस्ट, आपके लेफ्ट हैंड साइड में कौन सा डायग्राम आपको दिया गया है दोस्तों, वो आपको दिया गया है बोलेक्स का। तो इसमें पूछ रहा है वो कौन सी डेफिशिएंसी से कॉज होता है। A iron, B calcium, C vitamin D, D both B and C. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा option number D both B and C. जो दोस्तों बोलेक्स होता है वो कैल्शियम और विटामिन डी की कमी से कॉज होता है। सेकंड क्वेश्चन दोस्तों हमारा, walking on the inner edge of the feet can be a remedy of. A bowlegs, B flat foot, C overweight, D leg deformity. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा option number A bowlegs. Third question दोस्तों हमारा, the person in the middle is suffering with. आपको दोस्तों ये डायग्राम ऊपर दिया गया है, इसमें मिडल में मतलब बीच में जो आपको वो जो पर्सन है वो किस चीज़ से सफ़र कर रहा है। A rickets, B flat foot, C Knock knees, D elephant foot. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा दोस्तों आपको डायग्राम देखते ही पता चल गया होगा। तो इसका आंसर होगा option number C knock knees. तो जो पर्सन है वो नॉक नीज से सफ़र कर रहा है। फोर्थ क्वेश्चन दोस्तों हमारा, horse riding is the best exercise for clearing this deformity. A knock knees, B bow legs, C flat foot, D all of the above. तो हॉर्स राइडिंग अगर हम करते हैं किस चीज़ की डिफॉर्मिटी को ठीक करने में, क्योर करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है? A knock knees, B bow legs, C flat foot, D all of the above. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा option number A knock knees. Last question दोस्तों हमारा, performing this asana regularly can be a remedy of knock knees. Knock knees को अगर हमें ठीक करना है तो कौन सा आसना को हमें रेगुलरली परफॉर्म करना पड़ेगा? A Padmasana, B Tadasana, C Vajrasana, D Halasana. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा option number A Padmasana. Next question दोस्तों हमारा, Sheetal spent her weekend checking the health status of all the security guards of her huge gated community as a part of project work assigned by PE teachers. She find out that more than half of them have shown a significant deformity in the upper part of their vertebral column. तो दोस्तों शीतल है वो अपना वीकेंड इसी चीज़ में स्पेंड करती है, वो चेक करती है हेल्थ स्टेटस को अपने सिक्योरिटी गार्ड्स को, जो कि एक प्रोजेक्ट था दोस्तों पीई टीचर्स के द्वारा। तो she found out, she found out that more than half of them, तो दोस्तों जो शीतल थी उन्होंने ये पाया कि जो उनके सिक्योरिटी गार्ड्स हैं उनमें कुछ ना कुछ डिफॉर्मिटी है उनके वर्टिब्रल कॉलम में। वर्टिब्रल कॉलम मतलब वही दोस्तों स्पाइन या बैकबोन में। तो इसमें अब हमसे नीचे क्वेश्चंस पूछे गए हैं और ऊपर आपको एक डायग्राम भी दे रखा है। First, the term use to define this deformity is, जो आपको ऊपर डायग्राम दे रखा है उसको डिफाइन करने के लिए क्या टर्म है? A lordosis, B scoliosis, C kyphosis, D both A and B. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा बहुत आसान है दोस्तों, आपको डायग्राम देखते ही पता चल गया होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है काइफोसिस। सेकंड क्वेश्चन दोस्तों हमारा, this deformity in mainly caused due to, ये जो डिफॉर्मिटी है दोस्तों ये किस चीज़ के द्वारा कॉज होता है? A carrying heavy load, B lack of exercise, C weak muscles, D all of the above. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा option number D all of the above. Third question दोस्तों हमारा, the asanas which helps in rectifying such conditions are, ये जो आपको दोस्तों काइफोसिस दिख रहा है ऊपर, काइफोसिस का डायग्राम, उसको दोस्तों ठीक करने के लिए कौन सा आसना को हम परफॉर्म करें regularly? A Chakrasana, B Dhanurasana, C Halasana, D both A and B. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा दोस्तों option number D both A and B. तो अगर हमें काइफोसिस को ठीक करना है तो हमें चक्रासना और धनुरासना को रेगुलर परफॉर्म करना चाहिए। Fourth, bending head backward in standing position helps in getting rid of. अगर हम अपने हैंड्स को अपने पीछे की तरफ बैंड करेंगे तो हम उससे किस चीज़ को ठीक कर सकते हैं? A lordosis, B kyphosis, C scoliosis, D both A and B. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा option number B kyphosis. Fifth question दोस्तों हमारा, due to Covid pandemic most of the children attending online classes with bad sitting posture may experience this condition later. तो इसमें पूछ रहा है दोस्तों कि कोविड पेंडेमिक में बहुत सारे चिल्ड्रन अपने ऑनलाइन क्लास लेते हैं जिस कारण से उन, उनका जो पोस्चर है वो बैड हो गया है। दोस्तों ये जो पोस्चर उनका बैड हुआ है सिटिंग के कारण, उसके लिए हम क्या टर्म यूज़ कर सकते हैं? A kyphosis, B lordosis, C scoliosis, D flat foot. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए काइफोसिस। तो ये थी दोस्तों हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया क्लास ट्वेल्थ physical education की unit number 5 children and women in sports के केस बेस्ड क्वेश्चंस को। आई होप दोस्तों ये जो वीडियो है आपको हेल्पफुल रही होगी और आपको दोस्तों ये भी पता चल गया होगा कि इस चैप्टर के रिलेटेड केस बेस्ड क्वेश्चंस कैसे आ सकते हैं और उन्हें कैसे सॉल्व किया जाता है। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को दोस्तों लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, हमारे चैनल को भी दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए दोस्तों all the best, stay tuned with us.